हेलो स्टूडेंट्स, मैं AZHAR एक बार फिर आपके सामने हूँ आपकी ऑनलाइन क्लासेस में, और आज का हमारा TOPIC है CONVERSION table। तो इस TOPIC में हम पढ़ेंगे कि जो हमारी यूनिट्स होती हैं उन यूनिट्स को हम हायर यूनिट्स में या फिर जो स्मॉलर यूनिट्स हैं उनमें कैसे कन्वर्ट करते हैं। इसका मतलब हम किलोमीटर को मीटर में चेंज करें, कन्वर्ट करें, या किलोमीटर को सेंटीमीटर में या मिलीमीटर में चेंज करें, कैसे करेंगे, या किलोग्राम को ग्राम में करें या मिलीग्राम में, सेंटीग्राम में करें, कैसे करेंगे। तो ये सिर्फ एक टेबल आप याद करेंगे इसको जो अभी हम समझाएंगे, ठीक है, या याद करना है थोड़ा सा और बाकी समझना है। अगर अच्छे से आपने समझ लिया और याद कर लिया जो भी याद करने को कहा जाएगा इसमें, तो वो बिल्कुल भी आप नहीं भूलेंगे और उसमें आप किसी भी तरह का कन्वर्जन आ जाए वो सारे कन्वर्जन आप सारी यूनिट्स को आप आसानी से कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। तो यूनिट जो होती है हमारी वो होती है किलो से स्टार्ट। ठीक है, किलो सबसे बड़ी unit, then hecto, then deca. Okay, ये आती है स्टैंडर्ड यूनिट, इसको हम कहते हैं ये स्टैंडर्ड यूनिट। जो भी स्टैंडर्ड यूनिट होगी वो इस जगह आएगी। ओके, उसके बाद आता है deci, next centi and milli. Okay, तो ये जो है वो हमारी लाइन से सेवन यूनिट्स होती हैं, थ्री हायर यूनिट्स होती हैं, थ्री स्मॉलर, और बीच में आती है आपकी स्टैंडर्ड यूनिट। ओके, तो किलो को हम के से डिनोट करते हैं, हेक्टो को हम एच से डिनोट करते हैं, डेका को हम करते हैं डी ए से। ओके, स्टैंडर्ड यूनिट आएगी जो वो यहाँ लिखी जाएगी, तो वो चेंज होती रहेंगी, लेकिन ये चेंज नहीं होगी। ओके, इसमें हम फिर डेसी आता है तो डेसी को डी से डिनोट करते हैं, सेंटी को सी से और मिली को एम से डिनोट करते हैं। ओके, अब स्टैंडर्ड यूनिट की बात करते हैं। स्टैंडर्ड यूनिट क्या होती है, कौन सी होगी? तो स्टैंडर्ड यूनिट में सबसे पहले अगर हम करें वेट की बात, ठीक है, वेट की बात करें तो वेट की स्टैंडर्ड यूनिट होती है ग्राम्स। वेट की स्टैंडर्ड यूनिट होती है ग्राम्स। ठीक है, वेट की स्टैंडर्ड यूनिट ग्राम है। तो इसका मतलब अगर हम ग्राम की बात करेंगे तो ये सब में आगे हम ग्राम लगा देंगे। इसका मतलब किलो में हो जाएगा kilogram, hectogram, decagram, gram, decigram, centigram, milligram. Okay, अगर हम कैपेसिटी की बात करें तो स्टैंडर्ड यूनिट होती है कैपेसिटी की लीटर, तो इसकी स्टैंडर्ड यूनिट होगी लीटर। ओके, तो स्टैंडर्ड यूनिट लीटर, तो हम इस सभी के आगे लीटर लगाएंगे, किलो लीटर, सारी यूनिट्स चेंज हो जाएंगी। तो kilo litre, hectolitre, decalitre, litre, फिर ग्राम की बात नहीं करेंगे, फिर litre, decilitre, centilitre, millilitre. Okay, एक और स्टैंडर्ड यूनिट होती है वो होती है लेंथ की, ठीक है। लेंथ की यूनिट होती है metre, standard unit of length is metre. तो मीटर की बात करें तो सभी के आगे मीटर लग जाएगा, फिर किलोमीटर, हेक्टोमीटर, डेकामीटर और मीटर, फिर ये दोनों इनकी बात नहीं करेंगे हम, मीटर, डेसीमीटर, सेंटीमीटर और मिलीमीटर, तो ये सारे मीटर्स में आ जाएंगे। ओके, ठीक। तो इस तरह से जो भी कन्वर्जन होगा वो लाइन से देखेंगे। अब इनको कन्वर्ट कैसे करते हैं वो हम यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो इसमें हम कन्वर्ट कैसे करेंगे उसके लिए आप क्या करते हैं, ये लाइन से याद रखना होगा आपको। याद कैसे होगा उसका भी तरीका बता देते हैं, बता देंगे अभी। तो ये जो यूनिट है, जैसे फर्स्ट यूनिट देखी हमने, तो फर्स्ट से सेकंड यूनिट, तो इनके बीच में टेन का गैप होता है। फिर सेकंड से हम थर्ड में आएंगे तो टेन का, तो ये सभी यूनिट में टेन टेन का गैप रहता है, ठीक है। तो ये टेन का गैप, ये टेन का गैप, टेन का गैप और ये टेन का गैप, ठीक है। तो इनमें सब में टेन का गैप रहता है, ठीक। तो टेन का गैप का मतलब होता है कि अगर हम किलो को चेंज करते हैं हेक्टो में, ऊपर से जब भी हम नीचे यूनिट में आएंगे, ऊपर से जब भी हम नीचे यूनिट में आते हैं तो मल्टीप्लाई करते जाते हैं। तो हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई, ठीक है। तो इसका मतलब किलो को जब हम हेक्टो में चेंज करेंगे तो टेन एक ही स्टेप नीचे आएंगे, तो एक स्टेप नीचे का मतलब टेन से मल्टीप्लाई कर दीजिए आप, ओके। ऐसे ही अगर किलो को आप डेका में चेंज कर रहे हैं तो वन किलो में कितने डेका होते हैं, तो अब दो स्टेप नीचे आ गए आप, तो दो का मतलब टेन इंटू टेन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, ओके। तो फिर ऐसे ही अगर हम किलो को देखते हैं इसकी स्टैंडर्ड यूनिट में, तो स्टैंडर्ड यूनिट मान लेते हैं हम मीटर ले लें अगर, तो किलोमीटर को मीटर में चेंज करेंगे तो यहाँ पर वन टू थ्री, थ्री का गैप है, थ्री, ओके, थ्री का गैप, तो इसका मतलब हम थ्री, तो मतलब टेन टेन टेन, इसका मतलब ten into ten into ten thousand, thousand से हम मल्टीप्लाई करेंगे। जब भी ऊपर से नीचे आएंगे तो हम, या हम कहें बड़े यूनिट से छोटे यूनिट में चेंज करेंगे तो हम मल्टीप्लाई करते हैं, ओके। इसी तरह से हम अगर चार यूनिट का गैप देखें, अगर मतलब किलोमीटर से हम डेसीमीटर में चेंज करें तो वन टू, यहाँ से वन फिर टू थ्री और फोर, फोर, यूनिट का गैप है, तो फोर यूनिट का मतलब टेन थाउजेंड, तो हम टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। इस तरह से आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं। इसमें आप बीच में से भी ले सकते हैं। बीच में से का मतलब जैसे हेक्टो से स्टार्ट कर सकते हैं। अगर हेक्टो को डेका में चेंज करें तो एक ही यूनिट का गैप है तो केवल टेन से मल्टीप्लाई होगा। हेक्टो को अगर हेक्टोमीटर ले लेते हैं, अगर हेक्टोमीटर को अगर मीटर में चेंज करें तो वन टू, टू का गैप है, टू यूनिट का गैप है, तो हम टू मतलब टेन इंटू टेन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। ऐसे ही हेक्टो को अगर हम डेसी में चेंज करें, हेक्टो, हेक्टोमीटर को डेसीमीटर में, तो वन टू थ्री, थ्री यूनिट का गैप है, तो यहाँ पर हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे, ओके। ऐसे ही हम यहाँ बीच से और कोई भी, जैसे स्टैंडर्ड यूनिट मीटर ले लेते तो मीटर को हम अगर डेसीमीटर में चेंज करते हैं तो एक ही यूनिट का गैप है तो टेन से मल्टीप्लाई। फिर हम मीटर को अगर सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो वन टू टू यूनिट का गैप है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई। ऐसे ही मीटर को मिलीमीटर में चेंज करेंगे तो one two three three unit का गैप है तो इसमें हम थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे। ओके, तो ये तो होता है ऊपर से नीचे, या हम कहें कि बड़ी यूनिट से हम छोटी यूनिट में चेंज करते हैं तब क्या होता है, तब मल्टीप्लाई किया जाता है। और जितने यूनिट का गैप उतने ही हम टेन टेन की मल्टीप्लाई करके इसको मल्टीप्लाई करेंगे, चेक कर लेंगे कितने से मल्टीप्लाई किया जाएगा। ऐसे ही अब अगर हम छोटी यूनिट से नीचे से ऊपर चलते हैं ऐसे, तब भी टेन टेन का ही गैप होता है, इनके बीच भी टेन टेन का गैप होगा। ओके, इसका मतलब हम जब छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट में जाते हैं या नीचे से ऊपर जाते हैं तो टेन टेन का गैप होगा, लेकिन हम अब इस बार जब नीचे से ऊपर जाएंगे तो हम डिवाइड करेंगे, इसको हम डिवाइड करते हैं। ठीक है, तो ऊपर से नीचे आने पे मल्टीप्लाई होता है, नीचे से ऊपर जाने में डिवाइड होता है। या ये हम कहें कि जब बड़ी से छोटी यूनिट चेंज करेंगे तब मल्टीप्लाई करेंगे, और छोटी से बड़ी यूनिट को चेंज करते हैं तो हम डिवाइड करते हैं। अब गैप वही रहेगा, अगर एक हम गैप देख रहे हैं, जैसे मिली से हम सेंटी में चेंज करेंगे तो एक का गैप है, एक यूनिट का गैप, तो हम टेन से डिवाइड करेंगे। अगर मिली से डेसी में हम करें तो वन टू टू यूनिट का गैप, तो हम हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। इसी तरह से अगर हम थ्री यूनिट का गैप देखें, जैसे मिली मीटर में हम इसको मिलीमीटर मान लेते हैं, मिलीमीटर को अगर हम मीटर में चेंज करते हैं तो one two three, three unit का गैप, तो हम थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। ओके, तो इसी तरह से डिवाइड करते जाएंगे। और ऊपर जाने पर ऐसे ही मिलीमीटर को हम अगर डेका मीटर में चेंज कर रहे हैं तो one two three four, four unit का गैप है तो हम टेन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, ऐसे ही हम बीच से भी ले सकते हैं। बीच से का मतलब हम डेसी को अगर चेंज करें, डेसी मीटर को हम मीटर में चेंज करें तो केवल एक ही यूनिट का गैप है तो हम टेन से डिवाइड करेंगे। ओके, ऐसे ही डेसी को हम डेका में चेंज करें तो वन टू, टू यूनिट का गैप तो हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। ऐसे ही डेसी को हम हेक्टो में ले जाएं तो इसमें हम थ्री यूनिट का गैप देख रहे हैं, ठीक है, वन टू थ्री, तो थ्री यूनिट का गैप का मतलब थाउजेंड से डिवाइड कर दिया जाएगा। ठीक है, ऐसे ही आप किसी को भी ले सकते हो। मीटर को किलोमीटर में, मीटर ये मान लेते हैं तो ये, ये किलोमीटर हो जाएगा, तो मीटर को हम किलोमीटर में चेंज करते हैं तो वन टू थ्री, थ्री का गैप, तो इसका मतलब थाउजेंड से डिवाइड किया जाएगा। तो अब इसको हम याद करने का तरीका बता देते हैं आपको, याद कैसे रखेंगे आप उसको, आप ध्यान रखें अगर, ठीक है, तो एक तरीका बताते हैं जिससे आपको आ, हमेशा याद रहेगा, आप भूलोगे नहीं। ठीक है, तो याद करने के लिए यूनिट्स कैसे लाइन से होती हैं उसको याद करने के लिए देख लीजिए। तो ये के एच डी ए खड्डा, ठीक है, तो ये खड्डा, और यहाँ पर हम स्टैंडर्ड यूनिट नहीं लिखी तो उसके लिए खड्डा बना दिया, तो ये के एच डी ए खड्डा, तो ये खड्डा बन गया आपको। और D C M, D C M Toyota एक गाड़ी होती थी, ठीक है, तो डी सी एम टोयोटा, तो खड्डे में गिर गई डी सी एम, ठीक है, खड्डे में गिर गई डी सी एम, तो इससे आप ये याद रख सकते हैं, ठीक है, कि लाइन से सीक्वेंस क्या था, तो इस तरह से याद कर सकते हैं। अच्छा, और अब इसमें ऊपर से नीचे आने में मल्टीप्लाई होगा, इसको हम याद रखने के लिए एक और तरीका बता देते हैं। जैसे कोई भी सीढ़ियों पर चढ़ रहा है, जैसे आपको जाना है तो पाँच छः मंजिल या सात मंजिल, पच्चीस मंजिल ऊपर बिल्डिंग है, तो आपको सबसे ऊपर जाना है, तो आपको ऊपर जाने में ज़्यादा टाइम लगेगा या नीचे आने में, ऊपर से नीचे आने में टाइम लगेगा ज़्यादा? तो जाहिर सी बात है हम ऊपर जब चढ़ते हैं तो धीरे धीरे चढ़ते हैं तो हमें ज़्यादा टाइम लगेगा, और ऊपर से जब नीचे आएंगे, ऊपर से जब नीचे आएंगे तो आसानी से हम तो थोड़ा जल्दी आ जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर छत से कोई किसी को धक्का दे दे तो वो और जल्दी नीचे आएगा, ऊपर से सीधे नीचे आ जाएगा बहुत ज़्यादा जल्दी, और जब वो नीचे आएगा तो आते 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 नीचे मर जाएगा। तो एम फॉर मर जाएगा, एम फॉर मल्टीप्लाई। तो इसका मतलब ऊपर जब भी नीचे आएंगे, ठीक है, तो हम एम करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो जब ऊपर से नीचे आने में मल्टीप्लाई हो रहा है तो नीचे से ऊपर जाने में इसका अपोजिट हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो आप इस तरह से इसको याद रख सकते हैं।
तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम जो भी नए वीडियोस अपलोड करेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब किया है तो। तो इसलिए जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।